करें एग्सांपल में फोर आपके देरका है इंट रींगल कि सिमारे पास एक रीट करेंगल क men suspects कर दो और एकवल होगा और यह एक इसस्कृ प्राइगल किलाएगा यह में प्रूव करना है पैलकुत सिम्पल कौश्चन है हमारे पास पहले लिखेंगे गीवन क्या है तो हमारे पास इवन है अधी बाइसेक्टर आना वह एडी ऑफ एगल ए हैं हमारे पास गीवन है जिसका नाम है एडी, एडी क्या कर रहा है, एंगल एको टू पार्ट में डिवाइड कर रहा है, और एंगल ए, एंगल एका बाइसेक्टर है, और साथ में परपेंडिकुलर भी है, एंड परपेंडिकुलर भी है, वो काम कर रहा हो, परपेंडिकुलर भी कर रहा है, साथ में एंगल को टू प्रूव करना है यहां हमें शो करना है अब हमें क्या करना है एक वी इक्वल होगा आपके एसी के जिसका मतलब है कि हमारा एबीसी आइसो स्केलेस है तो इसका मतलब हो जाएगा आपके करना है तो अगर इस साइड को इस साइड के इक्वल करना है तो इस ट्राइंगल को इस ट्राइंगल के कॉंगरेंट करना पड़े तो हमें यहां पर लेना है इसका नाम हो गया एबीडी सेक्ड का नाम हो गया आपके इस ट्राइंगल ओक्वल करने है पहला इस ट्राइंगल का एंगल तो आपको लिखना है कि एंगल वन जो है वह आपके एंगल टू के एक्वल है रिजन हमारे पास गीवन है यहां पर आपके लिकावा है कि अधी वाइसेक्रों अधी व पाइसेक्ट्य। एंगलीक की सेक्इंड ये एंगल इस एंगल के एक्मिन मरलं आप साह्तर या पर नाम दे सकते हो नंबर दे सकते हो यह है आपका एंगल नंबर थी और यह है आपका एंगल नंबर 4 तो हमें यह आप लिखना है एंगल 3 जो है वो आपके एंगल 4 के एक्वल है रिजन क्या है आपके 90 डिग्री 90 डिग्री क्यों आया हमारे पास question में given है perpendicular के कारण फरड़ यह साइड ऐसा है इधरों सब्सकério क्यों आहां यहां देखो दू केले कि अब टू एंगल के बीच में साइड आ रहे हैं तो उसको बोलते है एस मियं है एस ए नियम से हम कह सकते हैं कि ट्राइंगल ए बी सी ओंगुरेंट है ट्राइंगल ए सी डी के अगर हम तीन पार्ट एक्वल कर पाते हैं तो बाद के तीन ऑटोमेटिक एक्वल होते हैं क्योंकि दोनों ट्राइंगल कोंगुरेंट हो चुके हैं और कोंगुरेंट ट्राइंगल के ओल थ्री साइड सामने वाले ट्राइंगल की थर्ड साइड के इक्वल होती है इस ट्राइंगल के थ्री एंगल सामने वाले एंगल के थ्री एंगल के इक्वल होते हैं क्योंकि दोनो मतलब होता है corresponding part मतलब आगे के दो नाम आगे के दो नाम ये दोनों आपस में क्या है आपके equal होगे क्योंकि triangle concurrent है और concurrent triangle के सारे part आपस में एक दूसरे के equal होते हैं इसका मतलब हम कह सकते हैं a b c is an isoscalous triangle isoscalous triangle hence proved example number five आपके दे रखा है e and f are respectfully midpoint of equal side a b and x थो हमारे पास ये side और ये side equal है को साथ में यहां पर आपके midpoint भी given है ये वाला और ये वाला क्या है मैं आपके midpoint है इसमिसमादब हमारे पास में दो triangle है कि पहले tim करेंगल है कर ठीद हमारा ये वाल है यह जससे अगर मैं आप लेता हूं ये ट्रेंगल कदो एक ट्रैंगल हो गया हमारे यह वालत का नाम है एबी एफ नाम इसका नाम क्या हो गया अब आपके एबी एफ कि एबी और एफ कि जो चोटा भी कर सकते हो यह ट्रैंगल है दिया अब सेकिंड ट्रैंगल जो हमारा वो यह है यह वाल यह ट्रैंगल है सेकिंड वाल इसका जो नाम है वह आपका एसी ही निए दिन और ट्रैंगल एक इधर से ट्रैंगल है और एक इधर से ट्रैंगल है और दोनों मिड पॉइंट के लिए इसके इकवल है यह इसके एकवल और पूरा साइड भी equal है और हमें यहां पर equal side heiß A B A C हमें B F और C को equal करना है अगर इन दोनों को equal करना है तो आपको इन दोनों triangle को आपस में coherent करना पड़ेगा अगर concurrent कर दिया तो काम बन जाएगा तो यहां पर जो डिवन है पहले वो लिखते हैं हुआ हमारे पास given क्या है इवन है equal side AB and AC AB और AC क्या है आपके equal है और साथ में क्या है E and F जो है वो है आपके midpoint E and F are midpoint और हमें करना है प्रूव करना है हमें क्या प्रूव करना है कि B F equal है आपके C E के अगर आपको इन दोनों को equal करना है है इन दोनों triangle को concurrent करना पड़ेगा सब्सक्राइब करना प्रूव के अंदर ज्यान देना भी हमारे पास given है AB equal है आपके AC के क्यों है ऐसा हमारे पास question में given है अब यहां पर हमारे पास midpoint है तो यहां पर लिखेंगे E and F आर मिड़ पॉइंट मिड़ पॉइंट मिड़ पॉइंट मिड़ वता है साइट को टू पाइंट में डिवाइड करना मतलब अब AB का हाफ एक्वल होगा AC का हाफ अब AB का हाफ जो है इसका हाफ हो गया AE और इसका हाफ हो गया आपके AF अब AE जो है ना वो उदर की साइड आ रहे है तो चौह उसको ऐसे उल्टाब लिख सकते हैं इसको ऐसे लिखो या इसको ऐसे लिखो यह की बात है AF equal होगा AE के इसको हम लेते हैं यहाँ पर equation number 1 जो आपके बाद में काम आएगा अब हम लेते हैं इन दोनों triangle को हमें यहाँ पर लिखना है from triangle ABF ABF and triangle ACE इन दोनों triangle के अंदर हमें total 3 चीज़े equal करनी है पहला यहीं से लोग AF equal AE यह रहा AF यह रहा AE पर हमें यहाँ पर लिखना है AF equal है AE के क्यों है wrong equation first second AB किसके equal है AC के हमें आप लिखना है AB equal है आपके AC के reason क्या है यह question में हमारे पास क्या है given है तो हमें यहाँ पर लेना है given third point angle A यह वाल angle इधर triangle में भी काम आ रहा है इधर भी काम आ रहा है angle A इधर भी काम आ रहा है इधर भी काम आ रहा है तो हमें यहाँ पर लिखना है angle A equal होगा angle A के क्यों है तो यह है आपके common two side plus one आपके angle आ रहा है तो उसको हम बोलते है two side plus देखो यह दो side है बीच में angle है तो यहाँ पर आपके आएगा S A S हम कह सकते हैं कि triangle A B F कॉंगुरेंट है triangle A C T K अगर ट्रैंगल कॉंगुरेंट है तो corresponding part क्या होंगे equal तो यह वाला इसके equal इसका B F कि इसका C E दोनों equal होंगे क्यों होंगे लिख सकते हैं by C P C T C P का मतलब होता है लास्ट के दो नाम लास्ट के दो नाम जो इदर से लिया वह उदर से लिया और आगर लिका हुआ है कॉंगुरेंट ट्रैंगल दोनों ट्रैंगल कॉंगुरेंट हो चुके हैं तो इनके corresponding part automatically एक दूसरे ट्रैंगल में equal होते हैं जैसे यह इसके होगा क्योंकि बोट ट्रैंगल आर पॉंगुरेंट एक्जांपल नंबर शीक्स आप के देरिका है इन एन आइस तो इस तो इस ताइंगल देरिका है जिसमें एप के आपके equal है यह जो सइड है वो इस साइड है यह हमारे पास given है और दी और फोट हमारे पास जीवन है जिसमें बी फॉवल है इप्टी के बदलब यह वाला यह पूरा side यहां से लगागा कर यहां तक और यहां से लगाकर यहां तक यह दोनों आपके हमें इन दोनों ट्राइंगल को कॉंपूरेंट करना पड़ेगा अगर दोनों हो गए है तो एटी आता इसमें और के आता उसमें हो जाएगा तो द्याएंगा नहीं को सिंपल है पहले हम देते हैं कॉर्शन में गीवन को सिंपल सा चीज आपको लेना है पहले तो एपी एक्वल है आपके एसी के और बी एक्वल है और हमें करना है शो करना है कि दूड़न है अडी इक्वल है आपके एए मदलब यह और यह इक्वल है अब हमें सो करना है यह और यह जैनको इनको इस साइड को कि साइड के एक्वल करना करें तो सिंपल लेको यहां पर त्रूफ लेते हैं है कि फेलम लेते हैं कि बी जो है वह आपके सीडी के एकवल है क्यों है ऐसा हमारे पास भीवन है हमारे पास यह और यह एकवल अब यह पार्ट ऐसा यह दोनुत रपा इसको क्या करने की माइनुस कर देने हैं हमें यह आपकर लेना है बी ई Subtract from both sides तो BE जो है उसमें से हम माइनस करेंगे DE और CD जो है उसमें से हम माइनस करेंगे DE पहले हम BE मैं से DE माइनस करेंगे ति यह बचेगा आपके BD इधर आपके आने वाला है BD अधिर सीडी में से माइनिस करेंगे D कुछ क्या बचेगा C पचेगा या कहतो इसी बचेगा सी बचेगा एक ही बाद है इसको मिलेते हैं equation number one एक और point मिलेते हैं यहां पर हमें पता है कि यह और ट्राइंगल लेते हैं कौन साम एबी सी ट्राइंगल लेते हैं इस ट्राइंगल के अंधर एबी एक्वल है एबी जो है वह आपके एक्वल है ऐसा हमारे पास question में गीवन है अगर य और साइड एक्वल है तो यह और एंगल दिख्या रहेंए कि इक्वल वालभ एंगल B वुल हो आपटो इंगल नंबर टू एवर आपका अंगल नंबर स्क्राइंग इस ट्राइंग लें हो एब constitution number two अगो तो अगो फ्रॉम ट्रेइगल एक तो यह हो गया लिए है यह ट्रायगल हो गया है आपके अबीडी एंड ट्रैंगल को, एचीए वह में टोटल तीन जिजें आपको इकवल करना है नमबर बन एक तो यह राए बी डी इकवल सी इए राए कि इक्वल है कि यह तो लिख सकते हैं फ्रॉम एक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन फर्स्ट इसकते हैं कि बीडी और सी आपके इक्वल है अब सी लिख दो इसी लिखो बाद एग यह आप चौज इनको आगे मिछ भी लिख सकते वाएं कि एक बात का से लिख अब फूसरा यहां से लिख है एंगल वन जो है वो एंगल टू के इक्वल रिजल क्या होगा यहां पर लिखिंग हम इक्वेशन सेकिंड थे थे इस ट्रैंगल का ए-b इस ट्रैंगल का ए-स ए-स्ट्री आक के इक्वल है तो अगे के दोना आपके इस क्यों है इक्वल ऐसा हमारे पाष्गे में क्या है इवन है अब यहां पर आपके नियम लगेगा एस एस से हम क्या सकते हैं कि ट्राइंगल अगर कॉंगुरेंट है तो क्या होंगे आपके एकवल होंगे मतलब एड एकवल यह रा एड यह रहा एड जो है वो आपके एकवल होगा रिजन आपको लिखना है बाइच सीपी सीटी कोर्सपोंडिंग पाफ ओफ कॉंगुरेंट ट्राइंगल आथ इकवल एक साइवन पॉईंट तू कोशनन्मर वण हमारे पास एक आइसो इस स्कैल ट्राइंगल एड इस इस में एडिक वॉल सीट बनाओ कि यह हमें बनाना है ट्राइंगल इसका नाम हो जाएगा आपके प्राइंगल A, B, C यह हो गया आपके A, यह हो गया आपके B और यह हो गया आपके C अब यहाँ पर हमारे पास है बाइसेक्टर है किसके B और C के जो कहां कट रहे हैं ओपर कटर ज्यान दोनों के बाइसेक्टर और एक आपके एंगल सी का इन दोनों के बाइसेक्टर है वो कहां गट रहे हैं यहां पर इस पॉइंट का नाम है ओपॉइंट अब आगे हमें प्रूब करना है जॉइन ए टू ओ हमें क्या करना है ए टू ओ को जॉइन करना है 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 को वोसे जॉइन करना एक कर दिया अब अब हमें इन प्रूब गरना है और विक्वल है इन प्रूबट, लिख ज्याव द्रूब करना है फिर 652 बटल करने कि अ यह będzie को सब्सक्राइक, प्रूब करना है है वो आपके a c k equal है second point हमें प्रूव करना है कि बाइसेक्ट कि पाइसेक्ट कि बाइसेक्ट एंगल बी एंड एंगल सी एंगल बी और सी का बाइसेक्ट हो रहा है कि और हमें यह दो चीज़े प्रूव करनी आ ज़ाओ यह वाला यहां आसे सकते हैं हम जय कि पहले हैं पास और हें यहां इनको आप जो हो एक सकते हैं पहलेमिह कया यहां करते हैं ध्या году क्यों है ऐसा हमारे पास question में given अगर यह दोनों साइड इक्वल है तो यह दोनों एंगल भी क्या होगा एंगल सी के तो हमें यह आप लिखना है एंगल भी एक्वल होगा एंगल सी के अगर साइड इक्वल भी हो जाए ओपने इस रवनकरा होगा किसी इक्वल होता है करते हैं को रखेत है तो इक्वल हो ऊक्वलम हो डॉब तो वह एक दूंस्स आपने पढ़े होंगे वही आपको यहां पर लगू करने हमारे पास double वाक्स नोज़ा पर भगल भाय सैक्टरतर और आथा क्र इसनों गदराइख करना है यह दो नाम है उसे होग अ瓜 कि इसको देते हैं एंगल नंबर वन इसको देते हैं एंगल नंबर वन जो आपकी काम आने वाले हैं अब हम लेते हैं इन दोनों ट्राइंगल को यह और यह और यह लिए और AOC तो हमें यहाँ पर लेना है रॉम ट्राइंगल A, O, B एंड ट्राइंगल A, O, C हमें टोटल तीन चीज़े करनी हैं इससे तो क्या करेंगे सिंपल सा है यह और यह ट्राइंगल के अंदर यह वाला इसके एक्वल है एपी जो है वह आपके एक्वल है क्यों है क्योंकि यह है हमारे पास question में given hai second, यह एंगल इसके है इस ट्रेअगल का one एंगल, इस ट्रे cliff का 2 आपके उक्वल है एंगल one जो है, वह आपके एंगल two के एक्वल है क्यो है लिख सकते हैं हमारे हमने यह फृभ द्रूल दूबर रहे हैं इक्वेश नुबर वन, रम अहा पलीन लेना है A O equal A O और यह हो गया है आपके common side यह देखो A O यह रहा है अब यहां पर आपके two side plus one angle है इसमें क्या लगाएंगे आपर हम S A S लगाएं क्या लगाएंगे आपर हम S A S कि वैगल A O B कॉंगरेंट होगा ट्राइंगल A O C तो अगर ट्रैंगल का अणकरन ते क्या है परस्पोंट पार्ट क्या होने वाला है आपके कि एकवल होने वाला हॉं। अगर आप चाहिए किंट आप Kash에게 आप्ट के सकते हैं एक तो हम यह फोर के एकवल वह दर वह एकवल तो हम यहां पर यह अब यह हो गया हमारा आइसोस्टेलिस देखो यह साइड इक्वल थे अब यह साइड भी क्या होगा आपके स्यूप कि आपको लगता है कि यह और यह साइड अगर यह और एंगल यहां लेंगे तो एससे कोई नियम ही नहीं ही खकना लगता है कि यह साइड यह मही नहीं लगेगा अगर आपको लगाना है तो आपको फिर इस ऐट को हटाना पड़े गा कि भी आपको यहां कि आख गए नहीं हो रहा हुए कि वहां कि यह रही हम तो हम यह लेंगे यहां पर हम लिने वाले हैं पी ओड़ एक्वल सीओ फ्रॉम एक्वेशन सेकंड यह इसके इक्वल है अब यह दुना आपके इक्वल है तो जैसे यह दूना इंगल होगे तो इसका आपको ध्यान रखना है तो जैसे ही प्रस्पेशन होता है तो परस्पाट क्या होंगे एक्वल इसका मदलब हम यहाँ पर कह सकते हैं हमाना लेंगेल होग सक्षी लिए होगा है यह पो और यह thanked यह प्रूवर करना थे पहले यह प्रूवव करना थे यह पर आप इस और यह पर रहेगा यह और करना है तक यह वाला पॉइंट यहां पर काम आ सके और फिर हमें स्टिपिसीट से से किन वाला पॉइंट भी प्रूव कर देगी कॉसर नुमर टू आपके देर का है इन ट्राइंगल एबीसी ट्राइंगल एबीसी के अंदर एडी परपेंडिक्लर बाइस ट्रॉब इस एडी जो है वह पर पंडिक्लर भी है एक नाइंगी में अमें प्रूव करना हैं कि आईень इसमें इसमें की होना चाहिए ह्गो हमारे पास क्वस्चन में भी डिवन गीवन 언제 एडी जो क्या है आपके बाइसेक्टर परपैंदिकूलर बाइसेक्टर परपैंदिकूलर बाइसेक्टर और अपने करना है प्रूव करना है है क्या प्रूफ गरना है was legal कि why is heb that आट के एक हम कि एंप से सअ के लिखना और हुने हमाएफ प्रूफ करना है ए-भी-सी एजई एज है और इस्टे यह आप कोड़ीध करना है यह प्रूफ में है सिंपल सा दो त्राइंगल को हमें क्या खिलना कि इसको इसको कॉंगुरेंट करना है तो हमें या आप है कि प्रोम ऊंपताना है क्यों साइड किसके इकवल है तो पहला वी डी इकवल है cd के तो यहां देखो यह bd नाम है यह cd नाम है यहां पर हम लिखने वाले है bd जो है वह आपके cd के equal है reason क्या हो जाएगा reason यह लिखाओ आ है ad bisector of bc तो यहां देखेंगे हम ad the bisector of bc second point perpendicular यह 90 यह भी 90 हमें यहां पर लेना है आप चौद यहां पर नंबर भी लगा सकते है यह आपका 90 डिग्री जिसकों बोलते है यह आपके आने वाला है यह साइड इधर भी काम आ रहे इधर भी common side ad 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 हमें यहां पर लिखना है ad equal ad और यह आया है आपके common side कि अब common side हो चुका है तो आप देखो simple सा थ्याना करना वही तो यह कब लगता है देखो तो साइड बीच में अंगल तो साइड बीच में अंगल तो यहां पर मित्ते हैं लग गया sas क्या सकते हैं कि ट्राइंगल a b d अगर ट्राइंगल a c d अगर ट्राइंगल तो हम क्या सकते हैं कि a b equal a c होगा आगे के दो नाम आगे के दो नाम तो हम इसमें क्या सकते हैं a b equal होगा a c क्यों होगा लिख सकते हैं by cp c corresponding path of congruent triangle अगल आर एक्सटाइ 7.2 का थर्ड कोश्चिन a b c and isoskeleton a b c जो हना वो एक isoskeleton देल ले विच एल्टीक्यूट b e and c f are equal क्या लिखा हुआ है हमें b e और c f हमें बनाने यह perpendicular कहां पर है equal side of a c a b a c a b equal side है उन पर perpendicular है और हमें so करना है कि altitude are equal हमें प्रूव करना है कि यह दोनों equal होंगे है बिल्कुल easy जब है पर question में हमारे पास given given क्या है equal side a c a b मतलब a b किसके equal है a c के यह हमारे पास given है और b e और c f है दो एल्टीट्यूड है तो यहाँ पर मिखेंगे be and c f यह दोनों क्या है altitude है और हमें करना है प्रूव करना है अब हमें क्या प्रूव करना है हमें यह प्रूव करना है कि altitude are equal मतलब be or c f equal है यह प्रूव करना है हमें प्रूव करना है कि be equal होगा आपके c f k कि यह अब लेते हम यहाँ पर प्रूफ में हमारे पास दो ट्राइंकल ले एक राइंकल होगा यह वाल यह यह लेना आप चौर्व यहाँ पर मैं बता दो हूं आपर आप ए कि यह लिए का नाम है आप के तो यह लेना नाम है इसका नाम है यह अब को दूसर अधर ट्राइंगल है आपके यह बन करने को यह लिए लेंगल है हमारे पास एक रेड गल्दर का है और ये गल्दर का है और गल्डर हम क्या करता है यहाँ पर दो ट्राइंगल लेंगे एक का नाम होगा है रेड गल्दर में इसका नाम है A B E हमें यहाँ पर लेना है from triangle A B E एंड ट्राइंगल इसका नाम है A-C-F A-C-F अगर आपने इनको कॉंकुरेंट कर दिया तो B-E-C-F के इकुल हो जाएगा 22 सिपिश्ट के फ़स्ते पहले A-B-E-C-K मतलब A-B इधर नाम आ रहा है इस इस रेड़ वाले में A-B आ रहा है और ब्लू वाले में A-C-A-R-A कमप्लीट लाइं तो हमें यहां पर लिखना है A-B जो है वह आपके A-C-K पार के एकुल है ऐसा क्यों है हमारे पास में क्या है गीवन सेकंड पॉइंट इन इडिक्री इसमेई 90 है और इस वाले में F90 और 90 इदर वाले अंदर वाले 8-9 ॐ यह अधर इसमे फ-9 10-10 यहां पर हम रिकने वाले है अगिवे को बीत मिल्यू कि एई बी एक्वल होगा एंगल एफ सी कि क्यों है दोनों के दोनों 90 डिग्री है 90 क्यों है पॉस्चन में हमारे पास इवन है एल्टी ट्यूड थर्ड पॉइंट थर्ड पॉइंट हम देखेंगे यह एंगल ऐसा है एंगल ए जो इधर भी काम आ रहा इधर भी काम आ इधर भी काम आएगा इधर भी काम है यह क्या हो गया आपके को मत कि यह हो गया है आपके को मनें अब यहां पर टू एंगल बंसाइड तो यहां पर देखो यह साइड हमने लिया है यह इंगल यहां पर साइड है तो यहां पर हम देने वाले हैं ए एस नियम हम कह सकते हैं कि ट्राइंगल ए बी टी कोण्गुरेंट है ट्राइंगल ए सी एफ के अगर्ट है तो कोरिस्पनिंग पार्ट क्या हूं एक्वल तो corresponding part हम लिखेंगे be cf यह पीछे के दो नाम यह पीछे के दो नाम यहां पर हम लिखने वाले हैं be equal cf क्यों होगा by ct ct corresponding part of congruent triangle are equal question number four आपके दे रखा है ABC इजे ट्राइंगल ABC क्या है एक ट्राइंगल है यह रहा भी ट्राइंगल इसमें आपके देरका है be cf जो एक्वल है इसके एक्वल है जो इन साइड के ऊपर है और वो ताद इक्वल कि अब हमें परूब ना है कि triangle क्या है concurrent है और यह साइड क्या होंगी आपके एक्वल हमारे पास दो ट्राइंगल है अब हमारा यह वाला एक का नाम है यह लिए यह लिए यह वाला है अब दूसा दो ट्राइंगल है वह हम लेते हैं यहाँ पर इसका नाम है कि ए दो ट्राइंगल है एक को अगरम कर देंगे तो काम बन जाएगा हमारा पहले हम लिए पास गिवन क्या है तो गिवन है बीए एंड cheeva ratio और इकवल यह औन यह दोनों आपके एल्टी क्योंड बी है वाला इसके उक्वल है यह लाइन और इन और यह लाइन बनाते हैं वह पादल, और यहन, चैनल के अब इसरी त्रियंगांन में अगरं नमर्ग बन देते हैं उद्थर हम लेंक नूबर तो यह वाला इंटे थ sensitivery था जल्तीट रहे हैं अह करना है घ्रा हमदो मिय एक करना है यह हम निक सकते हैं अयह फूरा कंक्प्लीट घ्रूर्ण यह होगा तो यह होई जाए क्योंकि इसी के पार्ट है लिख देगे सिंपल सा हम चलते हैं यहां पर प्रूफ में जिनको हमें कॉंगुरेंट करना है उनको लेंगे एक का नाम है यहां पर लिखने वाले हैं रॉम ट्राइंगल एबी इड ट्राइंगल हो जाएगा आपके एस दू ट्राइंगल हमारे पास हैं हमने टोटल तीन चीज़े एकवल करनी है जिसमें वन साइड का होना कंपलकर ही है फर्स यही वाला बी इड उसी अफ इकवल ईकवल है जब यह रहे बी और यह राशी है यह दो आपके एकवल है तो हमें यह लिखना है बी किसके इकवल है मेंopy IT Professor City यहां पर हमके दोनों में हमारे पास कि यह हैं कि आ ये अंगा पर सालत्त थैयकंड चाहिए तो इदर वी सतओ हो कि इए आप udah third है आपके का है। अंगर ऑनः इक्वल होगा एंगल टू कई और 9 डिग्री और 9 वन कियों है क्योंकि हमारे पास इवन है कि क्या है क्नसिय है ऑन्टी डिग्री में तो यह और यह नाइन पी है अब दतुच यहां पर यह एंगल आया है यह इन दौनों यह है और एक वन साइड है है यहं पर लेगे एएएस कि हम क्या सकते है कि ट्राइंगल ए बी ए टोन्गुरिंट है ट्राइंगल आविएज का लिए काम थो करेस्पंडिंग पार्ट की रहे को लोन मिंदगा किसका आगे वाले दो नाम वालनकिन्ग के रेखनिगा डोना मतलब दोना मथलनकल किसके के उस ट्राइंगल से सारे corresponding part जो है वो क्या होते है इक्वल होते हैं यह दोने equal हो गए है क्यों हो गए है लिख सकते हैं by cp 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 का मतलब होता है corresponding part इसके आगे के दो नाम इसके भी आगे के दो मतलब होते ही उसके six part automatic अपसमें equal होते हैं three angle three side इसके three angle उसके three angle के equal इसकी three side उसकी three side के equal हो जाती है तो वो six करने के लिए पहले आपको यहाँ पर three equal करने पड़ेंगे three equal करते ही बाकी के three automatic equal हो जाते हैं question number five देरका है abc and dbc are two isoscalist triangle तो यहाँ पर देको एक triangle भाई यह यह है isoscalist triangle एक देरका है आपके dbc isoscalist triangle हमें प्रूव करना है कि यह एंगल के equal है यह हमें क्या करना है simple देखो पहले हमें क्या करना है इस line को हटाना है इस line को बीच से हटाना है और हमें क्या करना है सीधर इस के बीच में यहाँ से क्लाइन इस यह यहां पर बना का इस में यह फीन आपद्रो करना तो आप सो A B C and D B C are two isoscalous triangle यह हमारे पास भीवन है जिसका बेस सेम है बीसी बेस है उस बीसी बेस को हम हटा देंगे और हमें सिधा लाइन हमें ड्रॉ करना है और हमें करना है प्रूव करना है क्या प्रूव करना है हमें कि एंगल A B D इकवल होगा एंगल A C D की यह हमें क्या करना प्रूव करना जो भी है तो हम यहाँ पर करना है construction करना कर एंगोर दी से जॉइन कर दा है तो यहांपर हम लिखते हैं जॉइन एक टू डी इन दोलों को जॉइन करेंगे जॉइन करेंगे दिखो इधर वेग सा चरो प्रोव है एक वैडिया वाला एक का नाम आवई क्लाइक हम यह माल मेर आप फिल लेना है from द्र्रेइंगल एबीडी ढम है and है एध्राइंगल हम लेने वाले ह Souls सबसे प्रेख लेगो हमें यहां पर इची जा रखना है यह जो लाइन बना रहे हैं यह बीच में जैसे डॉट डॉट रहे मंतलब पूरा नहीं विटाना है ऐसे जॉइन करना बस यह लाइन हमारे से हैं हमारे पास हों कि इन दोनों के अंदर यह यह राइंगल एक वाल लेसे लिखुमस आपके आप में आहब रीखना है है जो है वह ह Anda षाय आपके इसी पीटë मैं यारे गाल थोना या इसी पर रीजन क्या लोगा आप क्योंकि ए भी सी आई सोसी के लेंग्ट रोन से सेपरडिसbin नहीं यह वाला इसके एक वल है वह पिजीर व आपके सेडीकों थी बीन जो है वह आपके सीडीकर स्टनसमिय तो आम यह कीघ्र ऐस्टाइड प्रमिय के nesse का आम है डी पी-पिशी मैडिक इस Prime फ्रेस्टाइन थो फॉइंट है यह लाइन यह साय जो इधर भी काम आ दितर भी काम ओमन लाहिए इसको बोलते है एक इधर भी यहां पर आपके नियम कौन सा लगने वाला है SSS नियम, ट्रैंगल, ABD कॉंगुरेंट है ट्राइंगल, ACD होतनी के आपकेड होले अब क्रेस्टक का मतलव हो गया ये एंगल इस एंगल के के एकष्ट हो गा वह हमेंeneca इक वह हमें पुरूव कहना यह वर एब डी एक लीडि एकल हमें पर लिकना है एंगल एम इडी क्वण के एंगल हो गाइंगल यसी कि क्यों होग हुँ देखेंगे आपर by CP CD all three side equal all angle are equal यह एंगल इसके equal corresponding part यह वाला इसके equal corresponding part यह वाला इसके equal corresponding part इसको बोलते हैं CP CT मतलब यह दोनों आपस में concurrent है एक दम एक बूसरे का photocopy है इसलिए यह part क्या होंगे आपके equal on question number six आपके देर का है ABC इजए आइसो स्केले स्क्राइब हमारे पास देर का है आइसो स्क्राइब कौन सा है इसमें वो यह बहुत है यह इसके एक वले और इधर दी आइस में स्क्राइब से यह इसके एक्वल जो यह दून अगर आपके equal है इसका मतलब है कि आपके एंगल number one equal इसके एकोल है और यह एंगल इसके एकोल है ऐसा कह सकते हैं जैसा हमारे पास question में given हमें प्रूव कोरना है कि एंगल सी जो है यह वाला 90 डिगरी का होगा हमें प्रूव करना है कि वो 90 डिगरी है हमारे पास question में given given क्या है a b c is an isoscalous triangle जिसमें आपके A B जो है वह आपके A C K equal है एड जो है वह A B के equal है एड जो है वह आपके A B K equal है यह वाला यह तोना भी आपस में पर हमें करना है सो करना है कि एंगल भी सीटी जो यह ना वहां कि नांटी डिग्री का होगा अब हमें लेना है यहां पर प्रूफ है रोफ मेना सिंपल सा ध्यान करणा है आपको कि यह वाला इसके पहले पहले तम यह लेते हैं आप रह्म आप एंगल नाम है यह जो है वह आपके एसी के एक्वल है क्यों है ऐसा हमारे पास पॉस्चियन में क्या है अगर यह और यह इकवल है इसका मत्लब वन एकवल होगा आ साइड इक्वल क्योंकि एक ईसो Part wagon अब हमारे पास स्क्राइब मने तो वो एसी के एकवल है एंड एडी जो है वो आपके एबी के एकवल है ऐसा कोश्चन में हमारे पास एवन है एबी एकवल एबी एडी एकवल तो यह दोनों भी क्या रहेंगे आपकी एकवल रहेंगे पर एकवल होगा एडी के मुद्लब यह वाला इसके एकवल हो जाए बोत आर इकवल बोट आंग जल रहेंगे खोल और फॉर क्या हो जाएगा आपके एकवल इसको लेते हैं इक्वेशन नमबर वन इसको लेते हैं इक्वेशन नमबर यह को हो चुके हैं अब हमें लेना है अब इसको थोड़ा भूल जाते हैं थोड़ देर के लिए थोड़ देर के लिए क्या करना है आपको ध्यान रखना है कि यहां पर कुछ है कैसा मानना है कि यहां आपर यह साई लिखाई वे ऐसा हम ले सकते हैं चाहोँ तो कि शुरुआ कि देखो सब्सक्राइब सब्सक्राइब लेते हम यह ट्राइंगल इसका नाम है पीशी ट्राइंगल लेते हमें यह आप लेना है ट्राइंगल बी-सी-डी इसमें एंगल बी है एक एंगल सी है एक एंगल डी है जो होता है आपके 180 डिग्री अब बी एंगल पे है आपका है जो वह बी के अंदर है एंगल वन अगल दबल एंगल है एंगल टू भी है और एंगल ट्री और दी के अंदर है आपके एंगल नुमबर फोर इंचिकल टू होता है आपके 180 डीग्री मैं यह लेना हूं यह ठाएंगे अब अब क्या करेंगे लेगे गोर्ण देना है हमें पता है कि वन टू इकोल है और ती फुर युइपल हमें ध्यान देना है भीजिफेव sesame अन्ला को मालमें इस पार ज्यान देना है अधल तू और थ्री ए रैकला है वन और फोर ग्यम करें यहां पर भाले था यहां पर लेने माली आ हैं फ्रों म इक्वेशन फर्ष्ट एंड सेकी है वल्याय मूर्ट सेक्षानि आप लिखना है यहां पर भी 2 यहां पर 3 और यहां पर 4 4 जो है वो 3 फोर की जगह हम क्या लिखेंगे आप रहा हम 3 लिखेंगे यह आपके 2 टाइम और यह भी आपके 2 टाइम और तू आगे बार कॉमन नहीं आगे इन दोनों में टू कॉमन है तो टू कॉमन ले लिया हमने और यहां बचावा है अंगल 2 प्लस अंगल 3 और वो है आपका 180 अंगल 2 का जाएगा डिवाइड में और अगर आप इन दोनों को आपस में अड़ करते हो यह आता है आपके एंगल सी बोलते हैं एंगल सी को वे तो भी चलता है और आप चौत यहां पर एंगल बी-सीदी भी किया सकते हूं यह वाला 180 का 180 मुल्टिपल का जाएगा आपके डिवाइज में और यहां पर B C D का वैल्यू होने वाला है 90 डिग्री इस इस राइट एंगल पॉर्शन नुबर सेवन है एबी सी इधे राइट ट्रेंगल एबी सी क्या है वह एक राइट ट्रेंगल हमारे पास दे रखा है तो एंगल ए जो है वह आपके 90 डिग्री का है एंगल ए जो है वह आपके है 90 डिग्री का है और इसमें A B A C आपके इक्वल है मतलब इसके अंदर दोनों साइड है इक्वल है A B A C क्या है वे आपके equal यह side इसके equal है तो बताओ B और C का value क्या होगा तो हमारे पास question में given given क्या है A B C is right angle triangle और जिसमें angle A जो है वो है आपके 90 degree का और क्या given है A B जो है वो आपके A C के equal है हमें find करना है B का value क्या होगा क्या होगा हमें करना है find angle B का value क्या होगा और angle C का value क्या होगा यह आप में फाइंडिम्ट यह ट्राइंगल देते का आप जस्ता side equal angle equal तो ध्यान सिंपल ध्यान अगना है आपको इस ट्राइंगल के अंदर तो मैं आपको लेता हूं फ्रों ट्राइंगल ABC कि इसके अंदर हमारे पास given a a b equal a c a b जो है वह आपके a c k equal है कि यह और यह अगर यह दोनों equal है इसका मतलब है कि यह बोट angle are also equal यह आपस में कह रहे हैंगे इसका मतलब है एंगल b equal होगा एंगल c के यह हमारे पास question में क्या है given दोनों एक्स माल लेते हैं ऐसा लिखेंगे आपर हम लेट एंगल बी और एंगल सी दोनों का आप एक्स मालों बोट आर इक्वल है अब हमें यह आप लेना है सिंपल का जान रखना है प्रॉम प्राइंगल एंगल एंगल सम्प्रोपर्टी ऑप्राइंगल तो है वो होता है 180 मदलब एंगल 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 बी प्लस एंगल सी तीनों का सम होता है 180 क्यों होता है एंगल सम्प्रोपर्टी ऑफ ट्राइंगल यह नहीं है एंगल सम्प्रोपर्टी और ट्राइंगल अब ए का वैल्यू हमारे पास है 90 बी और सी का वैल्यू हमारे पास एक सी का वैल्यू इएक्स वैल्यू गी एकस इकल टू वन एकस टू टू इए टू एकस टू एकस प्लस का नाइनटी है दो ट्राइंगल करेंगे मानिस होना है 2x का 2x करो माइनस तो यह आता है 90 मल्टिपल का जाएगा आपके डिवाइड में यह मल्टिपल का डिवाइड जाएगा सो एक्स का वैल्यू आएगा 90 बाइट्व इसको डिवाइड गरेंगे यह होता है आपके 45 और यह आएगा करेंगे अगर कोई ट्राइंगल है इसकी और साइड इकलो होती है उसका इच एंगल शिसकी डिवरी होता है यह मैं क्या करना है प्रोव करना है फिर्कु देखो यह है हमारा आईसोस्केल इस ट्राइंगल क nämा कि इसको वोलते है सो इसको केलिस ट्रॉआंगल वो यह भीसी लेते हैं इसको नए बीसी इस इसव तरह टाँंगल ऐ उसकी नहीं इसको बोलते हिंश केलिस त्रयंगल तो में हमारे पास given है क्या given है हमारे पास ए ब्लेटरल of day ट्राइंगल है एक्वी लेत्रेडरल ट्राइंगल के इसे ओ ल साइट्स आहं इक्वल उसको बोलते है और हमें करना है प्रूख गरना है प्रूव इच एंगल 60 दिग्री एच एंगल 60 दिग्री यह अमें प्रूप करना है मतलब हरी एक एंगल को आपको 60 डिग्री पर लाना है बिल्कुल जाको ध्यान है हम लेते हैं यहां पर प्रूफ यांप लिगें अव्स प्रॉम ड्रीम एई बीस तीनों एंगल का तो सम है वो होता है 180 मतलब एंगल ए प्लस एंगल बी प्लस एंगल सी इस इकल टो होता है आपके 180 क्यों होता है एंगल सम प्रॉपर्टी ओफ ट्रैक कर् Herman and I am ओन्पर कर्नेर इस मैं बीरएव हूँ आपके एपड मतलब थ्यां इसका मतलब एंगल बी जो हो आपके एंगल सी पुल हो यह और एगर आपके खना वंदाब और यह दोनों क्या BC जो है वो आपके AC के equal है मतलब ये वाला ये वाला equal इसका मतलब angle A और B वी क्या होगा आपके equal होगा अब दोलों equation से लगता है ओल एक्वल तरह में आपके लेना है प्राम इक्वेशन फिर्स्ट एंड सेकिंड जो एंगल एक आंगल ये वी जो है वो एक एक एकवल यान लिए अगल ये अब सी जो है वो बी के ये वाला इसके वपुल है और ये वाला इसके एकवल है और ये वाला इसके एकवल है और अब मल्टिपल का जाएगा आपके डिवाय। एंगल A का value आएगा 180 upon 3 जैसे डिवाइड गरते हैं डिवाइड गरने पर आपको मिलेगा 60 डिवाइड और यह हो गया भी आपका है सुट